एक दिन की नौजाद बच्ची को फेक कर एक महिला फरार दरसल थाने कलवा भासकर नगर का है मामला बच्ची को फेकने की घटना सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई आपको बता दे के मुंबई से सटे थाने शहर के कलवा छित्र में इनसानियत को शर्मसार कर देने वाली एक बड़ी घटना सामने आई है मामला एक दिन की नौजाद बच्ची से जुड़ा है जी हाँ एक दिन की नौजाद बच्ची को कुड़े के पास रात के आनेरे में एक महिला फेक कर फरार हो जाती है और जिस वक्त महिला बच्ची को फेकने के लिए जा रही होती है तो उस दौरान की सारी तस्वीरे घटना सल पर सीसी टीवी कैमरे में कैद हो जाती है आईए देखते हैं क्या है पूरा मामला कूडे के पास पाई गई एक दिन की बच्ची रात के अंधेरे में बच्ची को छोड़ महिला हुई थी फरार महिला की ये सरमसार हरकत सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई दरसल वारदाथ मुंबई से सटे थाने शहर के कलवा का है CCTV में कैद हुई ये तस्वीरें उस महिला की हैं जो एक दिन की बच्ची को कूडे के पास फेक कर फरार होती दिखाई दे रही है महिला जैसे ही नौजाद बच्ची को रख कर फरार होती है तो चंद मिन्टों में ही बच्ची के रोने की आवाज सुनकर कुछ लोग अपने घर से बाहर निकलते हैं और देखते हैं कि उनके बस्ती के पास इस्थित जहां कूडा फेका जाता है वहीं ये नौजाद बच्ची रोती नजर आई इस्थानिय लोगों ने एक जागरुक नागरिक की तरह कलवा पुलिस थाने को इस बारे में जानकारी दी जिसके बाद कलवा पुलिस ने मामले की गंबीरता से लेते हुए कलवा और भासकर नगर के इलाके की अलग-अलग CCTV फुटेज को खंगालना शुरू किया जिस जगा बच्ची को रखकर संदिक महिला फरार हुई थी उस जगा की भी तस्वीर पुलिस के हाथ लगी है जिसमें वो अंजान महिला ये अपराद करती दिखाई दे रही है महत 24 गंटे के भीतर ही इस मामले को लेकर कलवा पुलिस ने CCTV की बिना पर जब मामले की गैराई से छान बिन और बच्ची को फेकने वाली महिला को गिरफतार कर लिया है जब उसके इस अपराद को लेकर फुलिस ने सवाल किया तो इस मामले में और एक नई जानकारी सामने आई कि जिस परिवार का ये नौजात बच्चा है दरसल वो मूल रूप से उत्तर परदेश के बस्ती जिलाके रहने वाले हैं और कलवा के भासकर नगर में पिछले एक महिने से रह रहे थे और इसी परिवार की एक महिला शादी से पहले ही गरवती हो गई थी और इस महिला ने नौजात बच्ची को जन्म भे दिया लेकिन समाज और लोक लाज की डर की वज़े से एक दिन के मासूम को आई भोर सुबह पांस से छे बज़े के करीम महिला की एक रिष्टदार इसी एक दिन के बच्चे को फेक कर सारी परिशानियों को दूर करने की कोशिश करती है लेकिन बच्ची की रोने की आवाज इस्थानी लोगों की जागरुकता और पुलिस की मुस्तैदी के कारण इस अपराद से परदा उट सका बहरहाल एक दिन की बच्ची को कलवा अस्पताल में भरती कराया गया है बच्ची का स्वास बिलकुल ठीक है वहीं इस मामले में बच्ची को फेकने वाली महिला पुलिस की गिरफ्त में है और उसके खिलाफ इसके संबंदित धारा के तहत मामला भी दर्च कर कलवा पुलिस आगी की छान भी इन में जुटी है